रूसी सरकार से जुड़े हैकर्स ने दुनिया को अंधेरे में डालने वाला साइबर वेपन तयार किया है अमेरिकन रिसर्चर्स के अनुसार ये साइबर वेपन डायरेक्ट पावर ग्रीट को नुखसान पहुचा सकता है अमेरिकी अख़बार वाशिंटन पोस्ट की खबर के अनुसार इस मालवेर को रिसर्चर्स ने क्रैश ओवर राइड नाम दिया है पिशले साल दिसंबर में इसने यूकरेन के एक एनरजी सिस्टम को नुकसान पहुचाया था इस घटना में हैकर्स ने की विस्थित ग्रीट में कुछ देर के लिए पावर जेनरेशन को शटडाउन कर दिया था ड्रेगोर्स नाम की साइबर सेक्यारिटी फर्म ने एक रिपोर्ट जारी किया है इस रिपोर्ट में कहा गया है कि इस मालवेर को और बहतर तरीके से डेवलप करके इस अमेरिका के इलक्रोनिक ट्रांसमिशन और डिस्ट्रिब्यूशन सिस्टम पर इस्तमाल किया जा सकता है रिसर्चर्चर्ज का खेना है कि रूस के हैकरों ने पहले भी अमेरिका की उर्जा और अन्य महतवपून सिस्टम्स को नुकसान पहुचाने की दिशा में रूची दिखाई है इस माल्वेर के जरिये हैकर्ज कई जगहों पर एक साथ हमला कर सकते हैं यानि इससे एक ही समय में कई इलाकों में अंधेरा किया जा सकता है एनमेफ न्यूस के रिपोर्ट